हम लाते हैं टॉप न्यूज आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ क्रिमिनल जारे मिस्टर के रही आप उनके प्राइम मिस्टर भी आप आप से और जड़्दारी साथ मिल्डे को तयार हो इस अनकी याद हानी के लिए क्या किया तेंगे आप तो बहुत याद कहरें देखे, मिया वजीरी अजम साहब जो है, और साबिक वजीरी आजम साहब जो है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पना पुजिशन है, वो स्टेटड पुजिशन है, जहां तक जमहुरियत की बात है या स्पिसिफिक्स की बात है, हमने अपने पार्लिमेंटरी वहार जा रहे हैं वहार से सब्सक्राइब करते हैं जो हैं जो आप पाकिस्तानी जानते हैं कि अगर हम पिछले थार्टी यर्ज पिलिटिकल हिस्ट्री निकाले तो हर जो जमूरिय के खिलाफ साज़िश हुआ है उसमें में नमाश्टी इस शादल हुआ है इस वाक पाकिस्तान पीपल्स पाटी जमूरियत के साथ खरा है हम जमूरियत को मजबूत बनाना चाहते हैं और इसलिए में रिक्वेस्ट कर रहा हुँ के नवाश्रीफ साब जो है वो अपना यह जानते हैं हम सब जानते हैं कि हमारा एक फ्राइल यंग दिमॉकरसी है और वो जो भी जो जो चोटान यह जो खिए अफॉर्ण साब्स फोटोओ जो जो कुछ कर रहे हैं वो चाहते हैं कि मैं देखो अपर्माशी के बारे में आप सब जांते है कि पाकिस्तान पीपल्स पाटी पाटी हमेशा के लिए हमारा स्टांस क्या रहा है और आज भी वही स्टांस हैं लेकिन मिया सहाब मेरा ख्याल में अनफॉर्चनेटली आफील मिया नमाज शरीफ सहाब डसन अंडिस्टैंड दे मीनिंग आइडियोलजी और नज्रिया कि अगर आप अपना फाइदा के लिए वो तो हमेशा से उनका आदत रहा है कि वो ऑपर्ट्यूनिस्टिक लोग है और अभी भी ऑपर्ट्यूनिस्टिक है वो जमूरियत के लिए मैं चाता हूं कि हम सब जो भी इस पार्टी है नून लीग हो पी टीया हो पीपल्स पार्टी हो हम सब मिल के इस वाण पॉंपांट जेंड़ पर हम अग्री तो है के पाकिस्तान एक जम्हूरी मुल्क होना चाहिए अब ऑपर साहिज साब की जमानतों अब वो रहा हो है कौन रहा हूँ है? काफसा flouris देखो मेंने इसकेस का's particularsood नहीं जानता हूँ आसा, I want to be careful लेकिन uh... बिल्कुल हमने... इंडिया के बारे में नहीं सचना हे अमरीका के बारे में नहीं सचना हे हमने पाकिस्तान की यह सोचना है और अगर पाकिस्तान को एक मुझबूत जुमूरी मुल्क बनना है, तो हमारा एक रूल-फ-लो और रिट-फ-स्टेट भी होना चाहिए है। और a monopoly on violence, there should be with the state also. तो हमने पाकिस्तान को बचाने के लिए, जो भी militant groups or organizations है, जिनके पास capacity है to carry out attacks, उनके पर देखना पड़ेगा और स्टेट करेप्स करना पड़ेगा और स्टेट करेप्स करना पड़ेगा. इसाक्दार साहब की रुखसक मंदूर हो गी है, कि पास्ताना है? इसाक्दार साहब अहम्दल्ला फाइनली यह जो हुआ है, हो गया है, कि एक आद्मी जो अपना चेक्स नहीं साइन कर सकता है, पाकिस्तान का चेक्स कैसे साइन कर रा था, और इस इस हैपने लेट बढ़ेगा. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. झाल